नमस्कार, यूनिवर्सल लूज में आपका स्वागत है। उत्तर परदेश के फटेपुर जिले में आई केंद्री मंद्री साधवी निरंजन जोटी ने राहूल गांदी के बयान पर कताक्ष करते हुए कहा कि राहूल गांदी विदेश में पढ़े हैं। इसलिए उन्हें भारती संस्कृति के बारे में जानकारी नहीं है। वहीं उन्होंने कहा कि राहूल गांदी यहां की संस्कृति तो जानते ही नहीं है। पढ़े तो विदेश में हैं। कुम करन कोन हैं। कुमभा क्या है। जानकारी ना होना यह साबित करता है। अभी राहुल गानी को बहुत कुछ सीखने की जरूत है। रोवर्ट बाड़ा को समझ भेज़े जाने वाले ब्यान पर कहा कि रोवर्ट बाड़ा को कॉंगरेस की सदेस्टा लेकर पार्टी का काम करना चाहिए। क्योंकि उनके मन में डर बैठा हुआ है। जाच का शिकंजा जो बैठा हुआ है। उनके घर तक न पहुंच जाए। इसलिए घबराए हुए है। बुलन शेर में होई घटना में शहीद के परिवाल को साहिटा के सवाल पर कहा कि मुख्यमंत्री गंबिर्टा से जाच करवा रहे हैं। जो भी दोशी होगा उसे कठोर से कठोर सजा दी जाए। सरकार शहीद इंस्पेक्टर के परिवाल के साथ है। मुख्यमंत्री आपातकाल बैठक बुला का जांच करवा रहे है। कि कोई भी होगा करिया मैं एजात्मी आपात करनी बैठर बैठर बिलाए है। जोशी भाग कर नहीं जाने पाएगा। मोदी की जन्सभाव में भारत माता की जैना बोले अंबानी की जैबोले बयान पर कठाक्ष करते हुए कहा कि राहुल गांदी के पार्टी के पंजाब सरकार के मंत्री के चुनावी भाशन में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए जा रहे है। अब उन्हें शरबानी चाहिए कि सिद्धू पर कारवाई करें। देश में चुनाव हो रहा है। पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लग रहे है। राहुल गांदी को पता भी नहीं कि हिंदू क्या है। भारत माता की जैब बोलने वाले को संपरदाई कहेंगे। मंदीर में जहने वाले को संपरदाई कहेंगे। क्योंकि उनकी जमीन खिसक रही है। जने उध्वारन करने में लगे हुए। अब आप देखें कल फरसो विदिन हैं। उनकी पार्टी के नेता पंध्याब सरकार के मंत्री चुनावी बासर कर रहे हैं। आप पाकिस्तान दिंदावाद के नारे लगाए जा रहे हैं। अब सरमानी चाहिए कम से कम सिद्दू परोकारवाई करें। कि देख में चुनाव हुए रहे हैं। पाकिस्तान के दिंदावाद के नारे लगाए जा रहे हैं। तो मैं समझते हूं कि रहुल गांदी को कुछ समझ में नहीं आ रहा कि क्या करें। उनके ने तक क्या बोल रहे हैं। मैं अभी आपने भी सुना होगा। राजमीती की गिरावट यहां तक आ चुकी है। कि पहले मानियों पर दान मंत्री जी की मा परकता चुकी है। फिर उनके पिता पर रहुल गांदी कहते हैं मौधी जी को हिंदू पते नहीं कि हिंडू क्या है। अबे रहुल गांदी उनको सम्झ सीखना पड़ेगा कि हिंगो डिलीजन क्या है। उनके परंपर आ क्या है।